हमारे पास एक कोशेन है जहाँ पे बोला गया है कि ऊशा स्विम्स इन नाइन्टी मीटर लॉंग पूल मतलब एक पूल है एक पूल है जिसकी लेंथ जो है वो 90 मीटर है तो बोला क्या है कि she covers 180 मीटर in one minute मतलब 180 मीटर जो है वो एक मिनिट पे cover कर लेती है by swimming from one end to the other मतलब सब्सक्राइब यह हमारा end A है यह हमारा end B है तो from one end to the other and back along the same length path मतलब A से B फिर B से A कितना हुआ 180 मीटर तो going and then returning तो यह जो दोनों हो है मतलब दोनों का combination जो है that is 90 मीटर प्लस 90 मीटर 180 मीटर जो है यह cover आप कर लेती है one minute में by swimming तो पूछा यह गया है कि find the average speed and average velocity of उशा का मतलब हमको average speed और average velocity निकालना है उशा का तो जैसे के हम जानते है average speed की बात करते हम सबसे पहले तो average speed हमारा क्या होता है टोटल डिस्टेंस कवर्ड अपन में टोटल टाइम टेकन तो फिर टोटल डिस्टेंस कवर्ड कितना है हमारा 90 मीटर प्लस 90 मीटर 180 मीटर तो 180 मीटर हो गया हमारा टोटल डिस्टेंस कवर्ड अब टोटल टाइम टेकन कितना है टोटल टाइम टेकन है 1 मिनिट क्योंकि यह 1 मिनिट लेती है A से B फिर B से A जाने में तो 1 मिनिट मतलब 60 seconds तो यह हमारा हो गया 3 मीटर पर सेगेंड तो हमारा जो एवरेज स्पीड है वह आ गया 3 मीटर पर सेगेंड अब हम बात करते है एवरेज विलोसिटी की बात करते है तो एवरेज विलोसिटी क्या हो जाएगी क्या होती है नेट डिस्प्लेस्मेंट अपन टोटल टाइम टेकन तो यह हम जानते हैं तो जो नेट डिस्प्लेस्मेंट है जैसे A से B फिर B से A तो हम जानते हैं कि जो डिस्प्लेस्मेंट होता है जो हमारा क्या होता है वह होता है वह होता है final point और initial point के بीच में state line distance, minimum distance लेकिन क्यूंकि final point और initial point हमारा same है क्यूंकि A से B जा रही है, फिर B से A आ रही है तो हम क्या सकते है कि जो हमारा displacement होगा वो 0 होगा तो net displacement हो 0 m and time taken is 1 minute, मतलब 60 seconds तो यह हमारा हो गया कितना 0 meter per second तो इसका मतलब जो average speed है वो है कितना, 3 meter per second average speed है 3 meter per second and average velocity हमारा कितना है 0 meter per second तो यह है इस सवाल का complete answer झाल कितना है झाल कितना है झाल कितना है